दोस्तों, मैं Saurabh Malik आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज Mix GK में हम देखने वाले हैं टॉप 33 GK के ऐसे क्वेश्चन आंसर्स जो कि दोस्तों परीक्षाओं में रिपीट होते हैं। तो पूरी वीडियो को ध्यान से एंड तक देखना। 33 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आप लोग सही कर पा रहे हैं, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा लैंडलॉक देश कौन सा है? मेरे प्यारे दोस्तों, लैंडलॉक देश वो देश होता है जो चारों तरफ से दूसरे देशों से घिरा हुआ होता है, यानी कि उसकी कोई भी बाउंड्री वाटर बॉडी से टच नहीं करती है। ठीक है, तो कौन सा देश है दोस्तों वो? वो है कजाकिस्तान। सबसे बड़ा कजाकिस्तान है। अगर दूसरे नंबर की बात की जाए तो वो मंगोलिया हो जाएगा। ठीक है, ये पहले नंबर पे आ जाता है कजाकिस्तान और ये दूसरे नंबर पे। ये दोनों ही आपको याद रखना है क्योंकि दोनों ही एग्जाम में पूछे जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, विश्व में स्वच्छ जल की मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चीन, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, विश्व का कौन सा देश टिन का सर्वाधिक उत्पादन करता है? देखिए, आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में भी बताना है। मैं आपको इसके लिए 3 सेकंड का समय देता हूं हर एक क्वेश्चन में, तो फटाफट आंसर बताइए। दोस्तों, टिन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो ये हो जाएगा दोस्तों मलेशिया, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन आता है, विश्व में गेहूं का सबसे बड़ा निर्यातक देश है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी बताइए। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अर्जेंटीना, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? अगर कपास की बात की जाए दोस्तों तो सबसे बड़ा कपास का उत्पादन, उत्पादन करने वाला देश कौन सा हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चीन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन पे जाने से पहले Only Top Study app पर दोस्तों आपको सारी PDF मिल जाती है, जितनी भी हम वीडियो अपलोड करते हैं Only Top Study चैनल पर। तो इसको कैसे ले सकते हैं? सबसे पहले Only Top Study app को Download करिए, 5 स्टार की रेटिंग कर देना। इसके बाद आपको सारी PDF फ्री में मिल जाएगी यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जा करके। और जो हमारी पेड PDF है दोस्तों, मास्टर PDF जो है हमारी 6000 के क्वेश्चन आंसर्स वाली, जिसमें आपको history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK सारी चीज़ें मिल जाती है। ये मिलेगी हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से, तो आप इसको भी परचेज कर सकते हैं। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इसमें 90% पूरा सिलेबस कवर है। और अगर आपको रेगुलर वीडियो लेनी है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। छठा क्वेश्चन है, विश्व में ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश।
दोस्तों ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? तो ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, यानी कि दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व में अंगूर का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश। तो मेरे प्यारे दोस्तों अंगूर का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? और देखिए इसी प्रकार से मैंने कल भी एक वीडियो अपलोड की थी, उसको भी देख लेना। ये दो तीन दिन दोस्तों मैं ऐसी वीडियो कवर कराऊंगा, ठीक है। तो राइट आंसर रहेगा इटली, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व में प्राकृतिक रबर का सबसे बड़ा उत्पादक देश। दोस्तों विश्व में प्राकृतिक रबर का सबसे बड़ा उत्पादक देश है थाईलैंड। देखिए ध्यान रखना, प्राकृतिक रबड़ पूछ रहा हूँ, सिंथेटिक रबड़ नहीं पूछ रहा हूँ। अगर सिंथेटिक रबड़ पूछता तो तब क्या होता, क्योंकि मैंने कल की वीडियो में कवर कराया था। फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी रहेगा। नौवां क्वेश्चन आता है, किलीमंजारो पर्वत किस देश में स्थित है? तो किलीमंजारो पर्वत आई थिंक ये वाला रिपीट हो गया हमारा, तंजानिया दोस्तों राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer. अगला क्वेश्चन है, विश्व में बॉक्साइट का सर्वाधिक संचित भंडार कहां पर पाया जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑस्ट्रेलिया में दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व का कौन सा देश टिन का सर्वाधिक निर्यात करता है? ध्यान से समझिएगा, हर एक क्वेश्चन अलग है, बट उसमें पूछा जाने का, अभी मैंने पूछा था टिन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश, अभी पूछ रहा हूँ दोस्तों निर्यात करने वाला देश। तो निर्यात कौन सा देश करता है दोस्तों सर्वाधिक? तो राइट आंसर रहेगा मलेशिया, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, विश्व का सर्वाधिक स्वर्ण उत्पादक दे, देश निम्नलिखित में से कौन सा है? दोस्तों स्वर्ण यानी कि गोल्ड का उत्पादन करने वाला देश है दक्षिण अफ्रीका सबसे ज़्यादा, तो राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, विश्व में अफीम का सर्वाधिक उत्पादन देश कौन सा है? तो विश्व में अफीम का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अफगानिस्तान, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व में जैतून विस्तृत क्षेत्र में उगाया जाता है। दोस्तों राइट आंसर रहेगा फ्रांस में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन है, विश्व में कपास की कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस देश में पाया जाता है? दोस्तों अगर क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो विश्व में कपास की कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल किस देश में पाया जाता है? तो वो भारत हो जाएगा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, विश्व की कहवा मंडी के नाम से कौन प्रसिद्ध है?
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा साओ पालो, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व में मक्का की पेटी किस देश में पाई जाती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा संयुक्त राज्य अमेरिका में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, विश्व के सर्वाधिक वर्षा के क्षेत्र हैं। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? विषुवतीय प्रदेश, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, विश्व के किस प्राकृतिक प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा सॉरी वार्षिक तापांतर पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों टैगा प्रदेश में, यानी कि दोस्तों ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल किस प्राकृतिक प्रदेश में स्थित है? तो विश्व के सर्वाधिक दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल किस प्राकृतिक प्रदेश में स्थित है? तो राइट आंसर इज, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऊष्मा मरुस्थलीय प्रदेश, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, सर्वाधिक संख्या में लैंडलॉक देश किस महाद्वीप में है? ये एक अलग क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है। तो अगर सबसे अधिक लैंडलॉक कंट्री की बात की जाए दोस्तों, वो आपको बताना है किस महाद्वीप में है। तो राइट आंसर रहेगा अफ्रीका में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पल्लव राज राज्य की राजधानी क्या थी? दोस्तों पल्लव राज्य की राजधानी थी कांचीपुरम, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट शासक ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ एवं देवालय का स्थापना की थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कृष्णा थर्ड ने। ओहो, यहाँ पर मिस हो गया दोस्तों, ये कृष्णा थर्ड रहेगा, तो या तो ये वाला कर लेते हैं हम, तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको करेक्ट कर लेना है, तो याद रखिएगा दोस्तों थर्ड रहेगा, कृष्णा थर्ड। अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रकूट वंश को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा तेलप सेकंड द्वारा, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। मंदिर स्थाप स्थापित कला की द्राविड़ शैली का आरंभ किस राजवंश के समय में हुआ?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा पल्लव वंश में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चोल काल में सोने के सिक्के कहलाते थे। दोस्तों राइट आंसर रहेगा कुलंजू, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन है, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा कृष्ण फर्स्ट ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी भारत का तकोलम का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो तकोलम का जो युद्ध है दोस्तों ये हुआ था चोल एवं राष्ट्रकूटों के बीच, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय शासक कौन था जिसने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता स्थापित की? दोस्तों राइट आंसर रहेगा राजराज फर्स्ट, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एलोरा में गुफाओं व शैलकृत मंदिरों का संबंध किससे है? तो राइट आंसर रहेगा हिंदुओं, बौद्धों एवं जैनों से, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, वह चोल राजा कौन था जिसने श्रीलंका को पूर्ण स्वतंत्रता दी और सिंहल राजकुमार के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कुलोतुंग फर्स्ट ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एलोरा की गुफाओं का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा राष्ट्रकूटों ने, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भगवान नटराज का प्रसिद्ध मंदिर जिसमें भरतनाट्यम शिल्प कला है स्थित है। तो ये स्थित है दोस्तों चिदम्बरम, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अब ये थे थर्टी थ्री क्वेश्चन आंसर्स। कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए, एक तो ये बताइए कमेंट बॉक्स में। साथ ही साथ दोस्तों ये भी बताइए कि विश्व में प्राकृतिक रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है, ये आपके लिए एक टेस्ट क्वेश्चन रहेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। दोस्तों अगर आपको इसकी PDF देखनी है तो Only Top Study ऐप को डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा और इसकी PDF आपको दोस्तों दो से चार दिनों में Only Top Study ऐप पर मिल जाएगी, तो आप जा करके देख सकते हैं। और जो हमारी पेड PDF है दोस्तों, मास्टर PDF 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की, इसमें आपको सारे सब्जेक्ट अच्छे तरीके से मिल जाएंगे। इसमें आपको history, geography, polity, economics, Physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, यानी कि ऑल सब्जेक्ट इसमें मिल जाते हैं आपको जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर पर विजिट करके भी इस PDF को परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आपको तभी मिल पाएगा। और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Bye bye everyone, take care.